14 देखिए, कहारा कि x लाई कर रहा माइनस 1 से 1 के बीच में, और दिया हुआ है कि x root अंडर 1 प्लस y और प्लस y root अंडर 1 प्लस x बराबर में जी दो, तो हमें सिद करना है, तो हमें सिद करना है कि dy बे x जोगा, माइनस 1 बाई, 1 प्लस x का होल स्क्वाइर होगा, चलिए, देखते हैं, तो इसके लिए पहले इसे हमें simplify करना होगा, तो आसे root हटाएंगे, कैसे करेंगे, देखिए, x root अंडर 1 प्लस y बराबर में, minus y root अंडर 1 प्लस x लिख सकते हैं, जिखेंगे, दोनों तरफ work करने पर, दोनों तरफ work करने पर, squaring करेंगे इधर, दोनों तरफ, तो यहाँ तो हो जाएगा आपका x square, और यहाँ से root हट जाएगा, यहाँ जाएगा y square, और root हट जाएगा 1 प्लस x, इंटु करो, x square, यहाँ पर इसको एक तरफ करते हैं, और इसको एक तरफ करते हैं, x square minus y square, बराबर में, हो जाएगा यहाँ से, क्या हो जाएगा, minus का x square y, प्लस में x y square, ठीक है, चलिए, अब देखते हैं, इसको एक बर minus में, एक बर plus मिली सकता है, x minus y, इंटु में x plus y, और इधर से minus का x y common करेंगे तो, यहाँ, x minus y, x minus y, खट गया, x plus y बराबर में, minus का x y बच गया, इसको इधर ले जाते हैं, और इसको उधर ले जाते हैं, तो y plus x y, बराबर में, इधर आके क्या हो जाएगा आपका, यहाँ के minus का x, यहाँ से मैं y common कर लेता हूँ, ठीक है, तो y common कर लिजे, तो 1 plus x, इंटु में y, बराबर minus x, यानि कि y बराबर में, minus x बटा में, 1 plus x, चलिए, अब इससे differentiate कर देते हैं, with respect to x, simple हो गया न, अब असानी से differentiation हो सकता है, तो dy by dx क्या जागे हाँ से, तो पहले इसका square करगा नीचे वाले का, 1 plus x का whole square, इसका differentiation, minus 1, इंटु में 1 plus x, और फिर minus, minus x वैसे ही रखे, और इसका differentiation तो 1, चलिए, आगे से solve कर देते हैं, तो उपर हो जागा, minus का 1, minus का x, और यह minus minus, plus का x, बटा में, 1 plus x का whole square, यह यह कर जागा, dy by dx आगे, minus 1 by 1 plus x का whole square, यह आपका answer आजागा, समझ गया, तो यही नहीं हमें prove करके दिखाना था, चलिए, अगले question पे चलते हैं, अगला question,